दोस्तों नमाश्कार मैं मुकेश विवित चैनल में आपका स्वागत करता हुआ अज लखनों में बहुत सरदी है लोग बहुत परेशान हैं सरद हवाएं चल रही है ऐसा 14 तारिक के असपास से लखनों में सरदी बहुत है और इन दिनों में तो खासतोर से 26 को 25 को 24 को ऐसा माल विदी लोग सweade उपर नहीं है ऐसा लगता है अनमान sign like लगाने से बीतर बाहर निकला जाएं और देखा जाया के हो क्या रहा है इतनी सर्दी में लोग कर के रहे आ है तो बस चलिए आपको बाहर है लेचलता हुए लखनों को कि खेत्र कनी जहां तक लेजा सकूंगा ठं नज़र आएगी लेकिन काफी आनंद उठाते हुए है हम अपने मित्र के साथ निकल पड़े हैं अब देखते हैं काफी भी भाड़ भरे अलाके की और बड़ रहे हैं देखते हैं वहां पर क्या नजार है देखने के बाद मैं मालूम पड़ेगा वहां क्या हो रहा है हम लोग बत्या रहे थे सोचा थोड़ी चाय भाई पी ली जाए तो बस चाय पीए भी यहीं पीछे और हम आमित रहे हैं अब कुछ बताएंगे इनको चाय केशी लगी इस्थन ने में बहुत बढ़ी आठ आ गई चाय दीके मजा आ गया जड़ाय रहे हुई हो यह बहुत दे अजर माट लागा चाला मजा लाइले ओपेश राकी हम लोग देखे आप कहेंगे पुलिस वाले नहीं है ठंड के मारे हम लोग बिल्कुल दुखके हुए हैं अपने मूँ डखके हुए ऐसा टूपर लगा कि कभी नहीं निकलते लेकर नाज निकले हुए हैं पीछे भी रा अजर ले रहा है और दर्द भी दे रहा है बहुत ज्यादा ठंड इस समय लखनौ में आप देखेंगे बाजार बिल्कुल संती से संनाटे में बहुती संनाटे में है भार लोग घरों में दुखके हुए हैं इका दुखका बाहर गुमते हुए हैं आपको कुछी लोग नज हुआ होता है भीड के मारे यहां जगह नहीं मिलती है मगर ठंड के कारण बिल्कुल सुनी सडकें पड़ी हुए हैं एका दुखका लोग हैं जो जरूरत के कारण आए हुए हैं अन्यता लोग अपने घरों में दबे हुए हैं कुछ यह जो आप बाजार देख रहे हैं आप को ठंड से बसने की हैं हमने भी सोचा था आपको बहुत दूर दूरत ले जाया और कुछ ज्यादा दिखां लेकिन ठंड इतनी है कि हम आपको यहीं तक कि दरसे दिखला सके हैं अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक करें शेयर करें और आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करें बहुत बहुत धन्यवाद